आज हम बनाएंगे पाँच मिनट में पचास से भी ज़्यादा समोसे। बहुत ही कमाल की ट्रिक है, बहुत ही आसान तरीका है। समोसे बनाने में अक्सर लोगों के हाथ पैर फूल जाते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा झंझट होता है। इसे फटाफट से बेलना होता है, भरना होता है, बहुत बहुत झंझट होता है। तो इसे बनाने से हम बचते हैं और मार्केट से फटाफट से ले आते हैं खाने के लिए। तो गारंटी से कहती हूँ, आज के बाद मार्केट नहीं जाएंगे और मिनटों में बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको इसे बनाना बताऊंगी। स्वाद इतना लाजवाब कि मार्केट के समोसे भी आपको फीके लगेंगे। इतने ज़्यादा खस्ता और बहुत टेस्टी ये बन करके तैयार होते हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा ज़रूर देखना, तभी आपको पता चलेगा ये कमाल की ट्रिक। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं कामिनी और Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए बिना देरी किए हुए करते हैं फटाफट से शुरू। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने लिया है दो टेबलस्पून तेल। तो यहाँ पे ये तेल आपको पीला लग रहा होगा क्योंकि सफोला का ऑयल है तो हल्का सा येलोइश होता है। आप फॉर्चून का रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। अब दो चम्मच तेल डाला है, ये टेबल स्पून है नॉर्मल चम्मच से, तो ये तीन से चार चम्मच तेल होगा। और उसी हिसाब से हमने तीन टेबल स्पून यहाँ पे पानी ऐड किया है। अब पानी तेल को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है इस तरीके का। जब ये हो जाएगा, क्रीमी टेक्सचर का हो जाएगा, इससे बहुत ही कम घी लगता है समोसे, मतलब घी तेल बहुत कम लगता है समोसे बनाने में। तो ये बहुत ही कमाल का ट्रिक है, इसे ज़रूर आजमा कर देखना। बहुत कम जो है तेल में ये बन करके तैयार हो जाते हैं। अक्सर क्या होता है ना, हम मोयन बहुत ज़्यादा डालते हैं फिर खस्तापन आता है, लेकिन इस ट्रिक से आपको खस्तापन बहुत ज़्यादा मिलेगा और तेल भी कम डालना पड़ेगा। अब यहाँ पे इन्हें सब हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये देखिए, जब मुट्ठी बंधने लगे तब हमें क्या करना है, इसमें पानी डाल करके इसका एक सॉफ्ट आटा लगा लेना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे नमक अजवाइन डालना मैं भूल गई थी, तो आप इसी स्टेज पे थोड़ा सा नमक और अजवाइन डाल देना। मैंने बाद में नमक अजवाइन इसमें डाल दिया था जब मुझे याद आया, यानी आटा गूंद करके जब लगा करके रेस्ट करने के लिए रखा, उसके बाद मुझे याद आया कि सामने अजवाइन पड़ी रह गई और मैंने डाली नहीं। अक्सर हो जाता है कि सामने चीज़ होती है और हम भूल जाते हैं। तो चलिए फटाफट से हमें इसका सेमी सॉफ्ट आटा लगा करके तैयार कर लेना है। देखिए, बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है। तो दो टेबलस्पून यहाँ पे सूजी ज़रूर ऐड करना, उससे एकदम खस्तापन करारापन आएगा। अब एक पन्नी में इसे रैप कर देना। आपके पास पॉलीथीन जो सब्जी वाली पन्नी होती है उसमें भी आप रैप करके इसे दस मिनट के लिए छोड़ दें ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए।
अब यहाँ पे ले लेंगे आलू। आलू जब भी स्टफिंग बनाए ना तो पहले ही उबाल करके रख लें और ठंडा कर लें। तो आलू जो समोसे में पड़ते हैं ना वो भरता नहीं पड़ते हैं, बस इस तरीके से तोड़ लिए जाते हैं और फिर जैसे जैसे पकाते जाते हैं ना इन्हें मैश करते जाते हैं। आपने देखा होगा समोसे में भरता बना के वो फ्राई नहीं करते हैं। ये हो गया ज़रूरी पॉइंट। तो चलिए सबसे पहले तेल गरम होने के लिए चढ़ा देंगे। इसमें डालेंगे जीरा। जीरा को बहुत अच्छे से चटकने देना। इसके बाद साबुन धनिया जिसे क्रश करके लेना है, बहुत थोड़ी सी सौंफ। ये सब बहुत ही सिंपल मसाले हैं जो कि समोसे में डाले जाते हैं और बहुत बढ़िया फ्लेवर देते हैं। साथ में चुटकी भर हींग, हरी मिर्च और अदरक डाल दी है। इन सभी को बढ़िया से हमें भून लेना है। तो जो समोसे की फिलिंग होती है ना, इनमें इनका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। सौंफ, साबुत धनिया, हींग, अदरक, हरी मिर्ची, मतलब बहुत ही अच्छा लगता है। चलिए अब यहाँ पे बहुत थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, कुटी हुई लाल मिर्च, एक बड़ा चम्मच धनिया, बहुत थोड़ा सा यहाँ पे जो है गरम मसाला डाल रही हूँ, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, साथ में भुने जीरे का पाउडर ऐड कर दें और अच्छे से इन मसालों को तेल में एक सेकंड के लिए हमें पका लेना है। तो तेल में मसालों को पका करके फटाफट से आलू डालने हैं, वरना मसाले जल सकते हैं। सिर्फ एक सेकंड के लिए ही पका लेना, ताकि तेल में जब मसाले पक जाते हैं ना तो कच्चापन दूर हो जाता है। और बस फटाफट से फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है, आलू डालना है और आलू को इस तरीके से मिक्स करते रहना है, यानी स्पैचुला की सहायता से हम आलूओं को फोड़ते रहेंगे और इन्हें मिक्स भी करते रहेंगे। चलिए अब यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और नमक डाल के भी हमें आलूओं को अच्छे से यहाँ पे मिक्स करना है। तो जो आलू है ना, जितने बढ़िया हम भून लेंगे इस स्टेज पे, उतना ही बढ़िया चटपटा सा फ्लेवर यहाँ पे आने वाला है। क्योंकि फ्रेंड्स जब भी समोसे की दुकान में जाते हैं ना तो काफ़ी टाइम लगा करके आलू को फ्राई किया जाता है, यानी इस तरीके से वो चलाते रहते हैं, आलू फोड़ते जाते हैं, बहुत ही बढ़िया लगता है। जब धुआंधार आलू खूब गर्म हो जाए तब इसमें एक चम्मच भर के आमचूर का पाउडर, साथ में हरा धनिया डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आमचूर डालने के बाद एक दो सेकेंड इसे और हमें भून लेना है ताकि आमचूर का पाउडर है ना वो अच्छे से आलू की स्टफिंग में घुल मिल जाए। तो लीजिए बहुत ही टेस्टी हमारी आलू की चटपटी सी फिलिंग तैयार है। फिलिंग को बंद करके ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पे आटा भी हमारा सेट हो गया है और ये देखिए मैंने इसमें अजवाइन और नमक मिला दिया था, क्योंकि जब मैं फिलिंग बना रही थी ना तो एकदम नज़र पड़ी कि अजवाइन कटोरी में रखी रह गई, मैंने डाली नहीं। तो बस फटाफट से आटा खोला और मैंने इसमें मिला दी है। आप मारते समय ही डाल दीजिएगा।
आटा दस मिनट के बाद अच्छे से सेट हो गया है, इसकी लोइयाँ कट कर रही हूँ। तो जितना हमने मैदा एक कटोरी लिया था, दो टेबलस्पून सूजी डाली थी तो इस तरीके से तीन पेड़े बन करके तैयार हुए हैं। और इतने ही पेड़ों में आप देखना कितने बढ़िया समोसे और कितनी ज़्यादा क्वांटिटी में बन करके तैयार होते हैं। चलिए पेड़े बनाने के बाद एक तैयारी और कर लेते हैं। थोड़ी सी मैदा ली है और इसमें पानी डाल करके इसकी गाढ़ी सी स्लरी बना करके तैयार कर लेनी है। तो लीजिए यहाँ पे हमारी स्लरी भी बिल्कुल तैयार है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो यहाँ पे हमने एक चकला लिया है, सूखे आटे में इस तरीके से लोई को कोट कर लेंगे और बेलन की हेल्प से हम इसे बेलेंगे। तो यहाँ पे बेलन जो है बहुत ही बढ़िया तरीके से चलाना है, यानी किनारे किनारे से हमें बेलना है, बीच में उतना फोकस नहीं डालना है और बड़ी सी एक रोटी बना करके तैयार कर लेनी है। तो देखिए जैसे मैदा को बेलते हैं ना तो ये सिकुड़ करके छोटा हो जाता है, देखिए साइज़ में, ये देखिए। तो बस जितना बड़ा हमारा चकला है उतना ही साइज़ का हमें इसे बेल लेना है। बड़ा चकला है अगर आपके पास तो और भी अच्छा रहेगा, और भी ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। तो बस इस तरीके से हमने बेल ली। अब एक पिज़्ज़ा कटर ले लेंगे और इसे दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, फिर इस तरीके से चार पार्ट में डिवाइड करेंगे। और जिस तरीके से मैं डिवाइड कर रही हूँ ये देखिए, और ये देखिए किस तरीके से मैंने इन्हें डिवाइड कर लिया। तो टोटल यहाँ पे ये आठ पार्ट में डिवाइड हो गया है। अब यहाँ पे जब फिलिंग ठंडी हो जाएगी तो एक चम्मच फिलिंग ले लेंगे और हर पार्ट में रख लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम रखते जा रहे हैं। थोड़ी जगह छोड़ करके रखना है बीचों बीच में, यानी इधर से भी जगह छोड़नी है और नीचे से भी जगह को छोड़ना है। तो हाथों से इस तरीके से दबाते हुए फिलिंग को भर देना, ताकि जब हम इस तरीके से समोसे बनाएं ना तो बहुत आसानी हो जाती है फ्रेंड्स, मिनटों में ही आप आठ समोसे तैयार कर लेंगे। और वैसे बहुत झंझट होता है, एक एक लोई बेलो फिर काटो और फिर हमें समोसे बनाने पड़ते हैं। देखना कितनी बढ़िया से समोसे तैयार हो जाएंगे। ये देखिए हमने सारी जो है आलू रख लिए हैं। अब इस तरीके से स्लरी को लेंगे और सारी तरफ लगा लेना है, स्लरी को सब तरफ से लगाना और ये पार्ट उठाएंगे, इन्हें आपस में जोड़ देंगे इस तरीके से। तो समझ गए आप, यहाँ से पार्ट ये उठाएंगे, इस तरीके से इसके ऊपर जोड़ देंगे। तो ये जोड़ दिया हमने। अब समोसे को हाथ में लेंगे, फिलिंग को फिंगर की हेल्प से अंदर करेंगे और इन्हें भी हम सील कर देंगे। ये देखिए, तो बस इस तरीके से हम सील कर देंगे और हमारा इंस्टेंटली ये मिनी समोसा बन करके तैयार हो गए हैं। देखिए कितनी आसान से ये बन करके तैयार हुए हैं। तो चलिए इसे रखते हैं फ़िलहाल प्लेट में और फटाफट से मैं आपको एक दो समोसे और बनाना बताऊंगी जिससे आपको बहुत ही आसानी से आ जाएगा। तो आप प्रैक्टिस करेंगे ना तो बहुत जल्दी आपको आ जाएगा और आपको बनाने में मज़ा आएगा। बस स्लरी को लगाना है, दोनों पार्ट उठा करके ज्वाइन कर देना। ये देखिए इस तरीके से।
और ये वाला पार्ट उठा करके ऊपर हम इस तरीके से ज्वाइन कर देंगे। हाथों से अच्छे से सील करना, खुलते नहीं है ये। और बस उंगली की हेल्प से स्टफिंग अंदर करेंगे और ये पार्ट सील कर देंगे। और इधर से भी हम स्लरी स्टफिंग को अंदर करेंगे और ये देखिए सील कर दिया है। तो अच्छे से चिपकाना है गाढ़ी स्लरी, इसीलिए मैंने कहा बना लेना ताकि बहुत अच्छे से सील हो जाए। और देखिए फ्रेंड्स, फटाफट से बनाने में भी आपको बहुत मज़ा आएगी। तो लीजिए हमारे दो समोसे बन करके तैयार हो गए। जिन्हें और अच्छे से समझना है तो एक मैं और आपको बना देती हूँ ताकि बिल्कुल कोई गुंजाइश ना रहे। आप कमेंट में ये ना कह पाएँ कि नहीं हमें बनाना नहीं आया। बस दोनों तरफ से इनको चिपका देना है और ये देखिए इस तरीके से उठा करके इसके ऊपर चिपका देना है और समोसे को हाथ में उठा लेंगे और ये इधर से सील करेंगे और इधर से भी फटाफट से सील कर देंगे। तो है ना कितना बढ़िया और आसान सा तरीका, इस तरीके से ढेर सारे समोसे आप बना करके एक बार में ही तैयार कर सकते हैं। तो लीजिए हमारी तीन लोई थी तो तीन लोई के हिसाब से यहाँ पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। एक लोई में आठ समोसे, दो लोई में सोलह समोसे, कितने बढ़िया समोसे हमारे बन करके तैयार हुए हैं। और जब भी तेल में तलने की बारी आती है तो तेल हल्का गर्म होगा, फिर आप इसमें समोसे डालना, एकदम खस्ता करारे बनते हैं। अगर आपने हाई फ्लेम पे या तेज़ गरम किया तेल और फिर समोसे डाले तो समोसे में बबल्स आ जाते हैं, उतने खस्ता करारे नहीं बनते हैं। तो बस तेल बिल्कुल कम गरम हो, समोसों को डाल देना और बस फ्लेम को मीडियम रखना और इन्हें अलटते पलटते हुए यहाँ पे थोड़ा आपको टाइम लग सकता है, पेशेंस के साथ में सेकेंगे तो समोसे जो है ना एकदम मार्केट स्टाइल खस्ता बन करके तैयार होते हैं। तो देखिए कोई बबल्स नहीं है समोसे में और समोसे देखिए कितने बढ़िया सिकते जा रहे हैं। ये देखिए है ना कितने बढ़िया प्यारा सा हल्का गुलाबी कलर आ गया है। तो फ्लेम बिल्कुल मध्यम रखना और इन्हें सेकना। जब इस तरीके का सुनहरा कलर आ जाएगा तब हमें इन समोसों को निकाल लेना है। तो देखिए कितना प्यारा कलर आ गया है, बिल्कुल समोसे में बबल्स नहीं आए हैं। अगर समोसे में बबल्स आ जाते हैं, इंडिकेशन होता है कि समोसे उतने बढ़िया खस्ता नहीं बने हैं। तो बस इसी तरीके से हमें समोसे तैयार कर लेने हैं। और लीजिए हम ये देखिए फ्रेंड्स मैं डाल रही हूँ, बार-बार कढ़ाई में गिर रहे हैं। तो चलिए मैं इस तरीके से इन्हें डाल लेती हूँ और अब हम जो है इन्हें निकाल लेते हैं। तो लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट स्टाइल समोसा बन करके तैयार हुआ है, खाने में भी बहुत टेस्टी। तो इसी तरीके से मैंने सेकंड बैच भी डाल दिया है। जब तक ये सिक रहा है तब तक चलिए फटाफट से इनकी कर लेते हैं प्लेटिंग। तो लीजिए हमारे एक बैच के समोसा बन करके तैयार हो गए हैं। आप इन्हें मिनी समोसा नहीं कह सकते क्योंकि मिनी समोसे से थोड़े से ये बड़े हैं।
तो है ना कितनी कमाल की ट्रिक। तो ट्रिक आपको पसंद आई होगी, मिनटों में ही आपका काम हो जाएगा। अक्सर समोसा बनाने के झंझट से हम बचते आए हैं, तो इस ट्रिक से बनाना बहुत पसंद आएंगे। ये देखिए तोड़ करके भी मैं आप बहुत ज़्यादा गर्म है, ये देखिए कितने करारे और खस्ता बन करके तैयार हुए हैं। देखिए लग रहा है ना कितने बढ़िया। तो आप भी इस तरीके से बना करके देखना, गारंटी से कहती हूँ नो फेल रेसिपी है, बच्चे भी बना ले जाएंगे। तो ये देखिए है ना फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए लाती रहती हूँ एकदम नई रेसिपीज़ जिससे आपको कुछ नया और टेस्टी बना करके सिखा सकूँ। और मेरी मेहनत अगर आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ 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 मुझे सपोर्ट करना तो बनता ही है, और मुझे सपोर्ट करने के लिए सभी को पता है क्या करना है। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, गारंटी से कहती हूँ बाहर के समोसे लाना खाना बिल्कुल भूल जाएंगे। घर में एक बार ट्राई ज़रूर कर लेना और कमेंट्स करके बताना बिल्कुल मत भूलना कैसी बनी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।